हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूले। तो बहुत सारे लोग सप्ताह भर से पूछ रहे थे काफ़ी ज़्यादा कि आखिर BSSC Inter level का रिजल्ट है जो कि कब आएगा। तो एक टाइमलाइन बहुत अच्छा आ गया है और बहुत सारे कन्फ्यूजन आपके दूर होंगे। तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी की इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा का परिणाम 25 फरवरी तक आया। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया, मुख्य परीक्षा के परिणाम को लेकर आवश्यक तैयारी चल रही है। इंटर स्तरीय परीक्षा आयोजन हाई कोर्ट के निर्देश के आलोक में दिसंबर 2020 में हुआ था। परीक्षा में पचास हजार से अधिक अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। तेरह हजार दो सौ पदों पर हुई परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों का अंतिम परिणाम जून में आने की संभावना है। इससे पहले इनकी शेष परीक्षाएं संपन्न करा ली जाएगी। तो मतलब बहुत बड़ी खबर है आपके लिए कि 25 फरवरी तक तो रिजल्ट आएगी ही और जून तक है जो कि परीक्षा की सारी प्रक्रियाएं करा ली जाएगी। मतलब साफ है आपकी फिजिकल, Typing, कंप्यूटर सक्षमता परीक्षा और भी जो अन्य परीक्षाएं हैं, कंप्यूटर का ज्ञान, तो ये सब जो परीक्षाएं हैं आपको जून तक करा ली जाएंगी। मतलब फरवरी में रिजल्ट आएगा, उसके बाद नोटिफिकेशन आएगा बीएसएससी की कि Typing की स्पीड। पहले Typing की चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगा। बीएसएससी में होगी Typing, मार्च में होगी परीक्षा। तो बीएसएससी के इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा में सफल होने वाले Typing संवर्ग के अभ्यर्थियों की मंगल फॉन्ट में Typing होगी। यह परीक्षा मार्च में होगी। इसमें अभ्यर्थियों की संख्या पद के पाँच गुना अधिक हो सकती है, जबकि शारीरिक जांच पद के अभ्यर्थियों की भी जांच मार्च में होगी। दोनों की अलग से सूचना। मतलब साफ है कि फिजिकल और Typing आपको मार्च में शुरू हो जाएगी। अब सारे कन्फ्यूजन है जो कि आपके ख़त्म हो गए हैं। अब है जो कि आप सीधे Typing कीजिए। बहुत सारे लोगों ने हिंदी में नो कर दिया है, तो आपने जब हिंदी में नो कर दिया तो फिर आप हिंदी के पीछे क्यों परेशान हैं, मंगल फॉन्ट के पीछे क्यों परेशान हैं? आपको नहीं करना है कि, क्योंकि हिंदी इतनी आसान भी नहीं है कि आपको जो मार्च में टाइमलाइन है वो आपकी पूरी हो जाए। असंभव नहीं है, लेकिन आसान नहीं है। इंग्लिश भले ही आसान है कि आप कर सकते हैं दो तीन महीनों में। और Typing स्पीड, बहुत सारे लोगों ने जो शुरुआत में काफ़ी अफवाह मचाया था कि Typing नहीं होगी, मुझे भी बहुत ख़राब लगा था। इस तरह से अफवाह मचाने से क्या होता है, बहुत सारे अभ्यर्थी तो Typing जो सीख रहे थे लेसन वो भी बहुत ढीले पड़ गए थे कि अब तो परीक्षा ही नहीं होगी तो फिर मुझे करने का क्या फ़ायदा। 2004-5 में ऐसे ही हुआ था, बहुत लोगों से पता कर लिया तो ये। लेकिन आपकी Typing की स्पीड भी होगी और कम से कम हिंदी में 25 और नहीं और इंग्लिश में 30 रहेगी। अगर माना जाए तो 30-30 दोनों में होगा, नहीं तो हिंदी में 25 और इंग्लिश में 30 की स्पीड होगी। इसीलिए आप लोग है जो कि मेंटली तैयार रहें कि आपकी Typing होगी। और अब तो टाइमलाइन भी आ गई कि आपकी Typing भी होगी। पहले तो चर्चा ही नहीं था कि Typing भी होगी।
और बहुत सारे लोग कह रहे थे सिर्फ फिजिकल होगी, बहुत सारे लोग आशु लिपिक का भी कह रहे थे कि डायरेक्ट ज्वाइनिंग ले लेगी, परीक्षा पीरियड में है जो कि आपकी Typing होगी या कंप्यूटर दस्ता परीक्षा। और ये परीक्षा परीक्षा पीरियड में जो लिखा हुआ था वो सिर्फ वांछनीय योग्यता के लिए लिखा हुआ था, उसी को लोग आधार बनाकर है जो कि कह दिए कि अब परीक्षा पीरियड में Typing परीक्षा परीक्षा पीरियड में जो टाइप कंप्यूटर सक्षमता जांच परीक्षा जो होती है, जो मैंने कल समाहरणालय लिपिक में बताया, वो कंप्यूटर सक्षमता परीक्षा में होता क्या, सौ क्वेश्चन रहते हैं, ऑब्जेक्टिव रहते हैं, उसमें कंप्यूटर का ज्ञान उसमें नहीं चेक किया जाता है। तो इसीलिए कह रहे हैं कि, और मैंने देखा खासकर जो Inter level Mains के अभ्यर्थी हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब अनुभव की कमी है। उसका कारण क्या है कि एक तो इंटर पर है और नए नए उसमें फॉर्म भरे थे और बहुत सारे लोगों ने गलतियाँ किया, कास्ट में तो बहुत बहुत ज़्यादा लोगों ने, और मतलब बचपना की तरह किसी ने कहा कि साइबर कैफ़े में मैं गया, हद तो तब होगी जब मेंस में भी उन्होंने बिना सम, सोचे समझे जो कि कभी यस कर दिया, कभी नो कर दिया, किसी में सभी में नो कर दिया, अब पछता रहे हैं कि काश मैं यस कर देता। तो सबसे ज़्यादा जो अनुभव की कमी रहा उसका तकाजा यही है कि उम्र की कमी है। उम्र बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत सारे परीक्षार्थियों का है उम्र ज़्यादा जो सर्विस में है, जॉब में है, लेकिन ज़्यादातर जो छात्र हैं उनके उम्र कम है, उनमें अनुभव की भारी कमी है। और अफवाहों पर तुरंत है जो कि ध्यान देते हैं, तुरंत इधर कहीं यूट्यूब हो या सोशल मीडिया हो, व्हाट्सएप हो, फेसबुक हो, तुरंत है जो कि भाग जाते हैं कि नहीं एक सब लोग कह रहे हैं कि Typing नहीं होगी, परसेंटाइल पर रिजल्ट आएगा, तो तुरंत है जो कि एकदम नहीं नहीं वो सही कह रहा है। तो मतलब आप लोगों में ये भी समझ नहीं है कि कौन सही बोल रहा है और कौन। और मैंने बहुत सारे, क्योंकि बहुत सारे लोगों से बातचीत होती तो अनुभव जो कहीं जॉब कर रहे हैं या उनकी अच्छी तैयारी होगी या वो समझ चुके कि जनरल तैयारी क्या होती है, वो बहुत ही मतलब अच्छे ढंग से बात। और जो जैसे ही अनुभव की कमी होती है वहाँ पर वो उनको तुरंत चाहिए रिजल्ट, तुरंत चाहिए, हर चीज़ तुरंत चाहिए उनको। तो यही चीज़ मैंने देखा और मुझे लगता है कि आप लोग है जो कि Typing है जो कि और जोर शोर की तैयारी की जाए। और कट ऑफ सबसे ज़्यादा है जो कि Cut off की चर्चा होती है परीक्षा की, जो अब तो लगभग क्लियर हो गया कि 25 फरवरी और आपकी परीक्षा भी फिजिकल और नॉन Typing होगी और आशुलिपिक सारी परीक्षाएं जो कि मार्च से शुरू हो जाएगी। अब ये टाइम लगेगी, ऐसा नहीं कि मार्च में ही सारी परीक्षाएं खत्म हो जाएगी, मार्च अप्रैल मई जून तक लिखा हुआ है आपकी कराई जाएगी। तो आप लोग है जो कि इसको मन लगाकर तैयार, Cut off के चक्कर में न रहे। बहुत सारे जो 110 के पार हैं वो चाहते हैं कि किसी तरह कोई बता दे कि 110 है मेरा, अब मुझे Typing करने की ज़रूरत नहीं। तो आप कब तक बचना चाहेंगे? आप सिर्फ राजस्व कर्मचारी और पंचायत सचिव के आधार पर, आपके आधार पर तो Cut off जाएगी नहीं, वहाँ पर जो छात्र हैं पूरे उनके रिजल्ट के आधार पर आएगी, तो आपकी इच्छा अनुसार Cut off नहीं आएगी। और अनुमान है कि 105 से ज़्यादा नहीं जाएगी, लेकिन ये अनुमान फेल होते भी देरी नहीं लगेगी, क्योंकि ये बिहार है। बिहार का मतलब यहाँ पढ़ने वाले बहुत सारे छात्र हैं और बहुत सारे साइलेंट छात्र हैं जो आपको पता ही नहीं चलेगा, जो ना व्हाट्सएप पर है ना सोशल मीडिया पर है, और वो स्कोर भी नहीं लिखते, वो परीक्षा दिए और अपनी तैयारी कर रहे हैं, वो आगे की तैयारी कर रहे हैं। इसीलिए आप लोग Cut off के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े। हाँ, 105 से जिनका ज़्यादा है वो है जो कि वो भी टाइप 110 वाले तो तक हैं जो कि Typing करें और फिजिकल का रिजल्ट, क्योंकि आपको Typing में भी कहा जा रहा है इसके अनुसार कि पाँच गुना रिजल्ट आएगा, तो Typing की सीटें में भी मतलब बहुत सारे लोग हैं जो कि छटेंगे। तो रिजल्ट जो है आपको पचासी जो नब्बे मैंने बताया था कि पचासी जो, वो सारे लोगों को मुख्य परीक्षा में रिजल्ट आएगी। मुख्य परीक्षा के रिजल्ट के लिए आप बिल्कुल टेंशन ना लें, वो सारे के रिजल्ट आने हैं, क्योंकि बीस से पच्चीस हज़ार हो सकता है कि ये रिजल्ट पच्चीस हज़ार से कम रिजल्ट नहीं आएगी, तो आप तो ऐसे भी पास हो जाएंगे। उससे आपकी मेरिट लास्टली जो है आपकी परीक्षा लेने के बाद बनेगी। बहुत सारे लोगों को ये भी कन्फ्यूजन है क्योंकि अनुभव की कमी है, वो चाहते हैं कि मेरी तो 120 आ रही है तो मेरे रिजल्ट तो तैयार करके राजस्व कर्मचारी या पंचायत सचिव भेज देना चाहिए अनुशंसा करके, और मेरी ज्वाइनिंग है जो कि पहले हो जानी चाहिए। तो ऐसा नहीं होता है, पहले आपकी जून तक सारी परीक्षाएं ली जाएगी, आपको कुछ नहीं पता चलेगा आपके मार्क्सेज कितने हैं, आपको क्या है, कुछ नहीं। क्योंकि बीपीएससी के इंटरव्यू में भी आपने देखा होगा कि आपको मेंस का मार्क्स है जो कि नहीं पता चलता है, और आपको पूरी जब प्रक्रिया हो तब आपके मार्क्सेज पता चलते हैं कि मेरे इतने मार्क्स थे, मेरे इतने सिलेक्शन हुआ, इसमें नहीं हुआ। तो यही है कि आप लोग ये जो कि थोड़ा बहके कम, और बहुत सारे लोगों ने उसका नुकसान भी, हालांकि मैंने तुरंत वीडियो बनाकर उसको क्लियर किया कि नहीं नहीं आपकी Typing होगी, ये अफवाह चल रहा है, बिल्कुल ये तो बहुत गलत है, क्योंकि समय आपको बहुत ज़्यादा मिलने वाला नहीं है। और सही में आप देख रहे हैं कि मार्च में आपकी Typing शुरू हो जाएगी। अब फिर बहुत सारे लोग जो मंगल फाउंट में फंसे हैं, वो रेमिंगटन में फंसे हुए हैं, आपकी जेल में फंसे हुए हैं, किसमें करूं, किस कीबोर्ड में करूं, तो ये तो आयोग ही, आयोग भी अभी तक कोई सिर्फ मंगल फॉन्ट की सूचना दिया है, तो ये क्लियर तो आपको आयोग ही करेगा। और क्योंकि जहाँ तक मैं मेरे बात है कि क्या कर सकता तो ये कहना मुश्किल, मैं भी कभी Typing है जो कि सीखा नहीं हूँ, लेसन मतलब थोड़ी बहुत कर लेता हूँ लेकिन सीखा नहीं हूँ, तो इसीलिए मुझे भी इसका अनुभव नहीं है कि किस कीबोर्ड पर किया जाएगा। तो अब आप लोगों को खुशखबरी आ गई होगी, अब आप लोग बिल्कुल बहके नहीं, आपने आपकी जो अगर एक सीट फिक्स करनी है तो आप Typing और फिजिकल ज़रूर करें, और जो भी आशु लिपि भरे हैं वो आशु लिपि अच्छे, क्योंकि आपकी सीटें खाली रह जाएगी, लेकिन आपकी अगर अशुद्धि रह गया और हार्ड लेवल तक करें, ऐसा नहीं कि आसान आसान शॉर्ट हैंड करें। आप आस, आशुलिपिक के रिकॉर्ड्स देखें, चाहे रेलवे की हो, चाहे बीएसएससी की हो, चाहे अन्य आयोग की, वो सीटें खाली रख देगी लेकिन आपकी अशुद्धि पर वो नहीं लेगी, इसीलिए आप लोग सीटों के चक्कर में ना फंसे आशुलिपिक वाले खासकर। और तो उम्मीद है आपको एक टाइमलाइन मिल गया और सारी टाइमलाइन है जो कि आपको मिल गई है, तो आप इसी के अनुसार करें। उसके बाद आते हैं दूसरी खबर के मार्च में निकलेगा चौंसठवीं बीपीएससी का रिजल्ट। तीन दिनों चौंसठवीं प्रतियोगिता परीक्षा का साक्षात्कार चल रहा है जो आपको 10 फरवरी को समाप्त होगा और 10 मार्च तक इसका अंतिम रिजल्ट निकलेगा। लगभग उनचालीस सौ अभ्यर्थियों साक्षात्कार में शामिल हुए हैं, इसमें 1460 को अंतिम रूप से सफल घोषित किया जाएगा। तो ये भी अच्छी खबर है कि आपको चौंसठवीं बीपीएससी का जो फाइनल रिजल्ट है आपको मार्च में घोषित हो जाएगा। उसके बाद है संतानवे हज़ार शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। तो राज्य में नब्बे हज़ार सात सौ से अधिक प्राथमिक एवं मध्य शिक्षकों की नियोजन प्रक्रिया फिर से शुरू किया जाएगा और ये काउंसलिंग की जो तिथि है वो आपको फरवरी में जारी हो जाएगी। आप हिंदुस्तान में दिया हुआ है क्योंकि उसका साफ प्रिंट नहीं आ रहा था, इसीलिए मैंने उसको नहीं दिया। तो आपको फरवरी में जो कि काउंसलिंग की शेड्यूल है जो कि आ जाएगी और फरवरी में आपकी काउंसलिंग तिथि आपकी हो जाएगी, शुरू हो जाएगी। तो ये अच्छी खबर है। बहुत सारे लोग इसमें है जो कि काफ़ी परेशान हैं और नब्बे प्रतिशत है जो कि नियोजन इकाई मेरिट सूची है जो कि जारी कर चुकी है। लिहाजा काउंसलिंग प्रक्रिया के जरिए नियोजन पत्र बांटने की कवायद पूरी की जानी है। बता दें कि प्राथमिक शिक्षकों का नियोजन करीब डेढ़ साल से लटका हुआ है। फिलहाल जानकारी के मुताबिक अगले हफ्ते तक काउंसलिंग के लिए शेड्यूल जारी हो सकता है। काउंसलिंग पूरी कराने के लिए अभ्यर्थी आंदोलन पर हैं। तो मतलब ये अच्छी खबर है। बहुत सारे जो हैं वो डेट ही लेना चाहते हैं और फरवरी में उम्मीद है कि आपकी सारी प्रक्रिया पूरी होने की उम्मीद है। उसके बाद है जो कि असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए अब इंटरव्यू तीन को, तो जेपीएससी द्वारा विश्वविद्यालय में अधिकारियों के लिए नियुक्ति के लिए इंटरव्यू को गुरुवार से शुरू हो गया। पहले दिन वित्त पदाधिकारी की नियुक्ति के लिए इंटरव्यू शुरू हुआ। दस उम्मीदवारों में से आठ उम्मीदवारों इंटरव्यू में शामिल हुए। इस बीच आयोग असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए इंटरव्यू तिथि में बदलाव कर दिया है। अब यह इंटरव्यू तीस जनवरी की जगह तीन फरवरी को सुबह नौ बजे से लिया जाएगा। इसमें पंद्रह उम्मीदवारों को शामिल होना है। आयोग ने असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए रद्द किए गए आवेदनों में है जो कि सन्नी कुमार का जिनका क्रमांक बारह था। तो मतलब अब जो कि इंटरव्यू तीन जनवरी को, ये तीन फरवरी को होगा। और एक चीज़ और BSSC Inter level के कट ऑफ की चर्चा कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि क्या कट ऑफ है जो कि Typing का कितना जाएगा, कम से कम कितना जाएगा। तो आपकी Typing का, क्योंकि आपके पाँच गुना वो रिजल्ट देगा और आपकी अगर Typing बहुत कम लोग मारने वाले, ये भी मैं वास्तविक बात बता दे रहा हूँ। बहुत सारे लोग उछल उछल कर सिर्फ अभी सीख रहे हैं, जो पहले से कर रहे हैं उनके चांसेज ज़्यादा हैं, जो अभी सीखे हैं वो बहुत मेहनत करेंगे तभी हो सकता है। इतनी भी आसान नहीं है कि आप शुद्धता के साथ है जो कि तीस की स्पीड में Typing कर सके, इसीलिए आप लोग सीरियसली रहें। और कट ऑफ जो है वो मैंने पंचानवे जो बताया है, ये कहीं गिर ना जाए और ये नब्बे तक चला ना जाए Typing की, क्योंकि Typing में तो पास ही नहीं होंगे, वो बिना पास का आपको लेगा नहीं। इतनी आसान जो सोच रहे हैं कि रिजल्ट हो जाएगा Typing जितनी आसान उतनी है नहीं, तो ये नब्बे कहीं नहीं चला जाए Typing. जनरल की जनरल की कट ऑफ बता रहा हूँ, और फिजिकल की पचासी जो शुरुआत में लोएस्ट मैंने बताया था वो कहीं चला ना जाए, इसीलिए आप लोग जो है Typing करें। और कट ऑफ है जो कि बहुत लो जाने वाला है Typing की खासकर, हाँ उसकी कट ऑफ जा सकती है एक सौ पाँच के आसपास मैं बता रहा हूँ, क्योंकि उसमें Typing नहीं है। राजस्व कर्मचारी की पंचायत सचिव में भी Typing नहीं है, वांछनीय योग्यता है, आप परीक्षा में भाग ले सकते हैं, लेकिन प्राथमिकता है जो कि Typing वाले की रहेगी। तो यही है कि आप लोग नब्बे वाले भी जनरल में हैं, उससे ज़्यादा तो वो Typing करें, जिनकी Typing अच्छी होगी उनका रिजल्ट हो जाएगा। मान लीजिए कि किन्हीं का एक सौ सौ मार्क्स है और वो उनकी Typing ही फेल हो गए, तो उनको क्या मतलब वो सौ मार्क्स का क्या काम, तो वो नब्बे वाले सिलेक्शन होगी। तो आपको नब्बे तक के जो कि Typing जनरल की जा सकती है। तो सोचिए क्या स्थिति रहने वाली है मेरिट लिस्ट की, खासकर Typing वाले पोस्ट पर और जहां आशु लिपिक की पोस्ट है वहाँ पर।
तो वो सब का कट ऑफ कम जाएगी जाएगी कट ऑफ ज़्यादा तो सिर्फ राजस्व कर्मचारी और पंचायत सचिव और कनीय लेखा लिपिक जो पोस्ट है जिसमें Typing नहीं है उन्हीं पोस्टों की ज़्यादा जाएगी। इसीलिए आप लोग Typing वाले ये स्कोर पर बिल्कुल छोड़ दें, आपकी Typing नहीं सुधरेगी और आपके नंबर कम रहेंगे तो हो सकता है कि आपको सीधे सिलेक्शन से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि वो सब का तो Cut off जिसमें Typing नहीं है उसमें तो जाएगी ही Cut off. तो इसी के साथ धन्यवाद।